वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त फकीर को भी हुजूर बना देता है, और वक्त की कदर करना सीख ले बंदे, क्योंकि वक्त कोयले को भी कोहिनूर बना देता है। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVRstudy में। आप सभी हजारों बच्चों के डाउट हैं, अब मैं इसका एक सेशन चलाने लगा हूं, डाउट सेशन। अपने डाउट आप कमेंट में कमेंट करोगे, बिल्कुल कमेंट में भर दो एकदम पूरा, सब आपको हम वीडियो बना के देंगे जिस पे ज़्यादा अधिकता होगी। आ, आज का ये जो डाउट है टॉपिक का कौन कौन पूछा है, मैं उनके कुछ बच्चों के नाम लूंगा। जैसे कि अनुपम जायसवाल जी, इन्होंने पूछा हुआ है, रामकुमार जी ने पूछा हुआ है, प्रबेज आलम, प्रीति यादव, शैलजा उपाध्याय और आ, नाम है दिनेश कुमार, ठीक है, अंजनी जायसवाल, मंजीत सिंह, रमेश गुप्ता, सीमा रानी और महेंद्र सिंह। ये सब अलग अलग राज्यों से हैं भारत देश के। इनके बहुत सारे डाउट हैं और मैंने सोचा कि चलो इस पर वीडियो बना देते हैं। इनकी बड़ी प्रॉब्लम है कि दशमलव में अगर संख्या है तो उसका वर्गमूल कैसे निकालते हैं। जैसे अगर मैं छोटी सी बात करूं एकदम नन्ही सी, जैसा कि मैं कभी लंबी चौड़ी बात नहीं करता हूँ, छोटी छोटी बातें करता हूँ, ज़मीन पे ही रहता हूँ। तो अगर मेरे भाई ऐसे वर्गमूल निकालने को इन्हें अगर बोला जाता है चौंसठ, तो ये कहते हैं कि गुरुजी ये ऐसा होता है, ऐसा इन्होंने देखा है, तो फाइनल में प्लस माइनस आठ होता है, ये इनको पता है। भैया ये तो सब ठीक है, लेकिन जब दशमलव लग जाता है तब क्या होता है? मैं सामने से हट जाऊंगा, छुप जाऊंगा, भाग जाऊंगा, लेकिन आपको स्क्रीन दिखाऊंगा। ठीक है, आगे बढ़े। तो दशमलव जब उनका वर्गमूल कैसे होता है, देखिए समझिएगा। जब दशमलव लगा हो तब देखो भैया, इनका ना आपने पढ़ा होगा आ, भाग विधि से वर्गमूल पढ़ा है ना, तो दशमलव में भी दोनों तरीका लगता है। अब ये देखना है कि दशमलव किस तरह का है। जैसे आपने देखा होगा, कहते हैं ना, आपने सांप देखा है, बात कर रहा हूं, रात का टाइम है, केवल तीन परसेंट विषैले होते हैं, बाकी 97 परसेंट बिल्कुल सीधे साधे होते हैं, लेकिन बदनाम सब होते हैं, मार दिए जाते हैं अक्सर जहाँ ज्ञानता बस है ना। फिलहाल इस टॉपिक की बात मैं क्यों कर रहा हूँ, इसलिए कि जो दशमलव वाला सवाल है ना, उनमें कुछ परसेंट विषैले होते हैं, मतलब कुछ परसेंट ऐसे होते हैं जो सिंपल तरीके से नहीं हल होते हैं, तो उनमें भाग विधि लगाई जाती है। बाकी सब सवाल आसानी से हल हो जाते हैं। तो चच्चू देखो कैसे, जो लिखा है ये बिल्कुल विषैला वाला है, ये ऐसे हल नहीं होगा। लेकिन मैं थोड़ा सा सीधा साधा वाला दिखा दूं आपको, एक आठी देख लो, इसको बाद में करूंगा, ठीक है। जैसे देखो भैया हो, ये बाबू देखो ना, जैसे अगर ये सवालवा है ना, ऐसे है ना, ये ऐसे, इसका क्या करना है, वर्गमूल करना है। एक चीज और समझ लो, ये लगा है ना चिन्ह, ये वर्गमूल का है। अगर ये ऐसे लगा होता, ऐसे ऐसे, यहाँ पर तीन, तो ये घनमूल हो गया, समझ रहे हो। घनमूल की पहचान है, यहाँ पे तीन लगा होगा जरूर। और वर्गमूल में चाहे कुछ लगा हो या ना लगा हो, या इसे ऐसे भी लिखा जा सकता है, ऐसे भी, ऐसे भी अगर लिखा रहे तब भी इशारा समझ लेते हैं कि ये वर्गमूल कह रहा है। इस पे दो लिखा है तब भी, नहीं लिखा है तब भी। इस पे अगर तीन लगा मतलब घनमूल, ठीक है, चिन्ह समझ लेना। आइए बात करते हैं मेन पॉइंट की, जो काम वाली चीज़ है। भैया हो, सबसे पहले क्या करेंगे इसमें पता है आपको, इनको हम 8.1 को ना पॉइंट हटा के 81 अपान टेन कर देते हैं और वर्गमूल का चिन्ह इसे लगा देते हैं, समझ रहे हो। लेकिन ये जो मैं क्वेश्चन दे दिया आपको, ये थोड़ा सा अलग लेवल का हो गया, मतलब आसानी से नहीं हल होने वाला है। मैं आपको सबसे पहले आसानी से हल होने वाला बताऊंगा। माफ़ी चाहता हूँ, इसमें मैं थोड़ी चेंजिंग करना चाहता हूँ, ठीक है। समझो दशमलव वाला ही बता रहा हूँ ना, इसमें चेंजिंग मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये सवाल थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, फिर वो आसान वाला नहीं मिलेगा। ये ये ऐसे होता तब बात बनती, फिर क्या होता, ये दो अंक पर दशमलव था मेरे भाई, तो यहाँ पर दो जीरो बढ़ता है ऐसे, ठीक है। और यहाँ पे ध्यान रहे, ये जो डंडिया है ना, ये ये डंडिया बड़ी रहेगी, ऐसे नीचे तक आएगी। अब मतलब दोनों पे वर्गमूल है, समझ रहे हो। अब 81 का वर्गमूल मेरे बाबू 9 होगा, 100 का वर्गमूल 10 होगा, ठीक है। इस तरह से फाइनल में आपका आंसर 0.9 आता है। ये सबसे आसान वाला है, इसलिए मैं इसको बताया हूँ, जिससे आप समझ जाओ। इसको लिख लो, लिखना चाहो। इसका पीडीएफ मैं PVRstudy के टेलीग्राम चैनल पे आपको दे दूंगा, ठीक है भैया, समझ रहे हो। आगे बढ़े, चलो आ जाओ फिर। हाँ, इसको ज्वाइन किए हो कि नहीं? नहीं किए हो तो कर लो फटाफट, टेलीग्राम पे जाके कर लेना। मैं आगे बढ़ता हूँ नेक्स्ट सवाल की तरफ। इस पे सारी फ्री क्लास का लिंक रोज भेजता हूँ, मैं खुद ही भेजता हूँ इस पे टेलीग्राम पे। आ, अगला सवाल ये दे दूँ का एक ठीक दे दूँ अगला सवाल ये? चलो लो अगला पेज पे चलो। यहाँ पे दिख रहा है ना सबको एकदम मस्त, कोनो दिक्कत नहीं है कोनो को ना। चलो मेरे बाबू देखो, जैसे अगर इसमें मैं दिया अंडर रूट, अंडर रूट इसमें 0.64, तो इसका वर्गमूल सभी कर लोगे आराम से, पक्का कर लोगे ना। देखो मैं कठिन वाला भी एक बता दूंगा, पहले आसान वाला समझ लो। इसमें दो अंक पर दशमलव है मेरे भैया, तो इसे हम ऐसा लिख सकता हूँ, दशमलव हटा के नीचे सौ से भाग हो जाएगा और चिन्ह वैसे लगा रहेगा। एक चीज और समझना, सावधानी, अगर इसको आप ऐसा लिख देते हो ऐसा, तो ये गलत है। ये गलत काहे को है भैया? अगर दो लोग साथ में लेटे हो, ठंडी का महीना है और कम्बल एक ही है, तो एक लोग ओढ़ लोगे, एक लोग को नहीं ओढ़ाओगे तो ना इंसाफी हुई ना। हाँ समझ रहे हो ना, दोनों लोग को चाहे थोड़ा थोड़ा गुजारा हो, टेढ़े होके, लेकिन करना पड़ता है। तो वैसे ये भी है, इनमें इनको दोनों को ओढ़ा के रखना है। हाँ, यानी वर्गमूल का चिन्ह इस पे होना चाहिए नीचे वाले पर भी, नहीं तो फिर अन्याय हो गया, ये ये नियम अनुसार नहीं हुआ फिर। तो इनको क्या करेंगे, इनको नीचे थोड़ा बढ़ा के ऐसे होना चाहिए, यानी इतना मतलब भी नहीं कि बैठक पवाद ओलरिया, मतलब इतना भी कर दोगे तो नहीं ज़्यादा सही है, लेकिन हाँ ये ये जो बीच वाली लाइन है यहाँ तक तो आना चाहिए बस, ये बहुत ज़रूरी है। नहीं अगर ये लाइन तक नहीं आया, ऊपर रह गया, तो फिर इसका मतलब ये होता है कि ये वर्गमूल का जो चिन्ह है वो सिर्फ चौंसठ में लगा है, सौ में नहीं लगा है। लेकिन अगर इसके नीचे थोड़ा सा भी बढ़ गया मतलब दोनों में है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखने वाली है जो आपको समझना चाहिए, क्योंकि मैं पढ़ाता नहीं हूँ तो क्या बकैती करता हूँ, सिखाता हूँ, पढ़ाता नहीं, ठीक है। चलो आओ, देखो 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 मेरे भाई, देखो देखो देखो, एक लाइट नीचे रहना चाहिए, मेरी परछाई आ रही ना, आने दो। तो चौंसठ का वर्गमूल आप सबको पता है आठ होगा ना, और सौ का कितना होगा, दस। इस तरह से मेरे भैया मेरे बच्चा इसका आंसर जीरो पॉइंट एट होगा, है ना। सही लिखा हूं कि नहीं बताओ, किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं ना। अब चलो बड़का वाला सवाल कर लेते हैं। ए बड़का इधर आ, इसको लिख लो। बड़का वाला सवाल देखो, ये बड़का वाला था। अब मैं इसको हल करके दिखाऊंगा फाइव पॉइंट टू वन, ठीक है, याद रख लो फाइव पॉइंट टू वन। चलो नए पेज पे चलूं क्या, इसी में कर लो, इसको मिटाई देता हूँ, छोटा सा तो है। फाइव पॉइंट टू वन, ठीक है ना राजा। चलो क्वेश्चन नंबर तीन डाल दो, क्योंकि मैं एक मिटा चुका हूँ। फाइव पॉइंट टू वन, इसका क्या करना है, वर्गमूल निकालना है। विधियां कौन सी है, भाग विधि से, ठीक है भैया। चलो आओ, सबसे पहले क्या करेंगे पता है आपको? नहीं पता है। इसका भाग विधि से वर्गमूल करेंगे, वर्गमूल तो निकालना है, भाग विधियां लगाएंगे जो अब तक लगाते आए थे। क्वेश्चन तो मैं सारा लगभग करवा दिया हूँ इसमें का, अभी तीन क्वेश्चन है इस तरह का। चलो इधर ही कर लेता हूँ। सबसे पहले साथियों इनको इस लाइन के नीचे लिखते हैं 5.21 और इसका वर्गमूल अगर आप देखो तो तीन अंक तक निकालना है, दशमलव के तीन अंक तक। इसका मतलब जानते हो, इसका मतलब ये है कि अगर इसका आंसर ऐसे आ रहा है 1.21 तो 5 हम यहाँ तक लिखेंगे, दशमलव के बाद तीन अंक तक निकालेंगे। मेरी बात आप समझ रहे हो कि नहीं? बता दो, नहीं समझ रहे हो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, बोल देना आप, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, बिंदास। चलो तो ये क्या करना है, तीन अंक तक निकालना है। आओ चलो आ जाओ फिर। तीन अंक तक निकालने के लिए पीछे से इनके तीन जोड़े बनाते हैं, यानी दशमलव के बाद तीन जोड़े बनना चाहिए, और जोड़ा बनने के लिए दो कम से कम होना चाहिए। क्यों? सदिया भैया हम नहीं देखते हो, लुगैया और लुगौआ का जोड़ा बनता है, तो जोड़ा दो ही रहने के तब बनेगा, अकेले नहीं। मैं यहाँ खड़ा हूँ तो मेरा कोई जोड़ा थोड़ी बना है, पता नहीं भगवान ने मेरा जोड़ा बनाया भी कि नहीं, मुझे नहीं पता। आप लोग इसे कमेंट करके बताओ क्या कह रहे हो, बनाया कि नहीं? आपको तो बताया ही होगा। चलो देखो, हाँ तो इनका क्या करना भैया, जोड़ा बनाना है। चलो इनका एक जोड़ा तो बन गया, बाकी जोड़ा भी बनाना पड़ेगा। कैसे?
एक, ये जोड़ा बन गया, ये दो, क्योंकि दशमलव के बाद तीन अंक तक बोला गया था उसमें, तो हमने इनका ये दो तीन जोड़ा बना दिया दशमलव के बाद, ठीक। अब समझना भाग विधि से वर्गमूल, थोड़ा सा यहाँ पर आपको एकाग्र होना पड़ेगा। अगर आपकी वाली आपके वाले का कुछ आ रहा है तो उनको थोड़ा सुला दो और यहाँ दिमाग लगा लो। चलो बिना दिमाग के नहीं आने वाला ये। चलो तो दिमाग लगा लिए ना, आओ। ये पाँच है ना, तो हम ऐसा कुछ करें, किसी संख्या का ऐसा वर्ग करें कि पाँच हो जाए या पाँच से ज़्यादा हो जाए। चलो ट्राई करो, देखो कर लोगे पक्का? चलो पाँच हो जाए तो हम ये काम कर सकते हैं, दो का वर्ग। क्यों? दो का वर्ग चार हो जाएगा, पाँच से ज़्यादा ना हो, उससे कम रहेगा थोड़ा चलेगा, तो दो कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऐसे लिखते हैं, एक ही नीचे हुआ एक ही ऊपर आए इसे, हाँ ऐसे लाइन खींचेंगे। अब जो दो यहाँ पे आया था उसको ऊपर भी लिखते हैं, यही आंसर है, ऊपर आंसर इकट्ठा हो रहा है। और दो दूना कितना हुआ चार, तो चार यहाँ लिखेंगे। इनको घटाते हैं, एक आएगा, इनको जोड़ते हैं। एक बात और ध्यान रखते हैं, जोड़ते समय यहाँ चार आएगा तो ऐसे नहीं लिखेंगे, या फिर इसको बड़ा भी लिखें तो इसमें सटा के नहीं लिखेंगे, एक लाइन में समझो। इसमें इधर एक गिनती लिखने की जगह छोड़ के लिखना हमेशा, तो ये चार आएगा, इधर बीच में जगह छोड़ा है साइड, ठीक। अब अगला स्टेप भैया, दशमलव के बाईं साइड जो था लेफ्ट साइड सब खत्म हो गया, सूखा मार गया। अब दशमलव के दाहिनी साइड वाली गिनतियों का काम है हमें, ठीक है, इधर साइड का। तो इधर से हम क्या करेंगे, एक ही पेयर यहाँ उतारेंगे टू वन वाला, ए या, ठीक। सामने से हट जाऊंगा लिखने के बाद, देख लेना, अभी सब्र रखो, पहले समझ लो, लिखो मत कोई, ठीक है, समझ लो, लिखो मत कोई, छापो मत, जिंदगी छप जाएगी अगर समझ लोगे, हाँ। और केवल कॉपी में छापते रहोगे तो फिर केवल कॉपी ही छपेगी, आपका कोई नाम निशान नहीं रहेगा कहीं, इसलिए पहले इसको समझ लो। चलो अब क्या हुआ, इसको घटा लिया मैंने, ठीक है, इतना अच्छा है। ये जोड़ा मैंने दशमलव के उस पार का उतारा था, गंगा उस पार का, हाँ, साजन मेरा उस पार है, मिलने को अंदर से बेकरार है। देखो कैसे, उस पार मतलब ये है दशमलव के पार वाला। तो यहाँ पे दशमलव भी लगाओगे, काहे को लगाओगे, क्योंकि दशमलव के बाद वाला पेयर है उतारे हो। अब समझना मेन पॉइंट क्या है। अब हम अंदाजा देंगे भैया, अंदाजा लगाएंगे कि चार का भाग बारह में कितनी बार जाएगा। सोचो, चार का भाग बारह में कितनी बार, चार तीन बारह, तीन बार जाएगा। तीन बार अगर हमने सोच लिया तो कैसे होगा पता है, यहाँ पे कुछ अलग कहानी होती है। देखो अगर मैंने तीन बार सोचा है तो यहाँ पर तीन लिखेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, तीन लिखेंगे। एक मिनट, अरे दैया रुक जा भैया, हाँ कट जा, ठीक है। तीन मिनट क्या करेंगे, सॉरी तीन बार अगर ले जाएंगे तो ऐसे बनेगा ये, ऐसे तीन यहाँ भी लिखेंगे यहाँ भी, समझना, तीन बार ले जाने का मतलब अगर तीन बार गया तो नीचे ऊपर ऐसे बनता है। अब इनका गुणा करेंगे, तीन त्रिका नौ और तीन चौक बारह, देखो वही गाना गड़बड़, तीन बार जाएगा क्या? नहीं ना, ज़्यादा हो रहा है ना, एक सौ इक्कीस की जगह एक सौ उनतीस हो रहा है भैया, ये बर्दाश्त नहीं है। हाँ, ये तो हाथी के ऊपर पहाड़ गिर पड़ा, मतलब कहते हैं ना चूहे के ऊपर हाथी चढ़ गया, ऐसा हो गया, तो ऐसा नहीं हो सकता है। तो अब एक काम करो का, जब ये तीन बार नहीं गया तो दो बार तो पक्का जाएगा, हंड्रेड परसेंट है ना, जाएगा ना, दो बार पक्का जाएगा। चलो तो दो बार ले जाओ, देखो दो दूना चार और दो चौका आठ, एट्टी फोर। दो बार अगर आप ले गए तो ऊपर भी दो ले जाओ, ठीक है भैया, ठीक है राजा, कोई दिक्कत नहीं। चलो अब इनको जोड़ो इधर साइड में, यहाँ पे लिखना चार और ये चार, ठीक है। इनको घटाओ, ग्यारह में से चार गया सात, ये बचा है ग्यारह, ग्यारह में से आठ गया तीन, अब ये बचा नीचे क्या सैंतीस, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को, नहीं ना। ऊपर से उतार लो डबल जीरो, ठीक है मेरे भाई, आगे बढ़ूं, कोई दिक्कत नहीं किसी को। चलो अब देखो ये सैंतीस सौ हो गया, ये चार चौवालीस हो गया। अब ये भाग लगभग कितनी बार जाएगा पता है? आप बार बार ट्राई करोगे, अगर दो बार ट्राई करो, देखो चार का भाग सैंतीस में कितनी बार जाएगा, चार का भाग सैंतीस में चार नवाई छत्तीस ना, नौ बार लगभग जा रहा है। लेकिन अगर मैं नौ बार ले जाऊंगा ज़्यादा हो जाएगा, मुझे पता है, जैसे यहाँ पे अभी ट्राई किया था, तो हम इसको आठ बार ले जाएंगे, पक्का आठ बार चला जाएगा। ये अभ्यास के ऊपर निर्भर करता है, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना आप जान जाओगे पहले कि कितने बार जाएगा, ठीक है, इसलिए बार बार सवाल लगाओ। तो आठ बार जाएगा, टाइम ज़्यादा नहीं, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा आपको झिलवा नहीं रहा हूँ। आठ बार जाएगा, आठ बार ले जाओ। एट एट जा सिक्सटी फोर, आठ ढाई चौंसठ का चार हासिल आया छः, आठ चौक बत्तीस छः अड़तीस का आठ हासिल तीन, आठ चौक बत्तीस तीन पैंतीस, ठीक है भैया। हम्म, कोनो डाउट नहीं किसी को। इनको घटा लो, एक सौ सोलह लगभग आएगा। ये दस में से चार गया छः, नौ में से आठ गया एक, इसमें से एक उधार गया था छः, छः में से पाँच गया एक, इनको जोड़ो आठ आठ सोलह छः हासिल एक, चार एक पाँच और ये चार, ठीक है भैया। आठ बार गया था, ऊपर भी आठ जाना चाहिए। अब हमें सिर्फ एक बार ले जाना है, क्योंकि दशमलव के तीन अंक तक ले जाना था और हमारा जोड़वा भी एक बचा है। देखो इक्कीस यहाँ उतर गया था, ये जीरो यहाँ उतर गया था, एक ही बचा है, ठीक है भैया, ठीक है बाबू। अब कितनी बार जाएगा जानते हो? सिर्फ दो बार जाएगा। अगर तुम तीन बार ले जाके देख लो ज़्यादा हो जाएगा। तीन बार ले जाके ट्राई कर लो, अगर जिनको नहीं तसल्ली है देख लो फिर बताना। नीचे दिख रहा है ना पूरा? तो दो दूना चार और दो छंग बारह, दो हासिल एक, दो पंचे दस, एक ग्यारह हासिल एक, दो चौक आठ एक नौ। भाग ले जाके देख लो, दो बार गया है, बस हमारा आंसर आ गया फाइनल में टू पॉइंट टू एट टू। ये आंसर है दशमलव के तीन अंक तक। इनको घटाए लो फिर देख लो, चौबीस छिहत्तर लगभग आएगा।
चौबीस छिहत्तर आएगा, ठीक है? इनको जोड़ लो या ना जोड़ो, कोई फर्क नहीं पड़ता अब। तो ये था आपका क्या? ऐसा क्वेश्चन था जिसमें थोड़ा सा बुद्धि लगनी थी। बात समझ में आई? कमेंट करके बताओ, इस तरह के बहुत से सवाल बच्चों ने पूछा है, इन पे मैं और वीडियो बनाऊंगा। आप कमेंट करो आपका क्या डाउट है, पढ़ाऊंगा अगले वीडियो में, ठीक है भैया? ठीक है बाबू ना? तो सभी शेयर जरूर करना इसे, करोगे ना पक्का? ठीक है, उम्मीद है कि आप जरूर शेयर करोगे यार, मेरी बात मानोगे ना तो मैं बिल्कुल आपको मैथ में मास्टर बना दूंगा।